नमस्कार मित्रों मेरा नाम है नितिन चोहान और मैं आपको सुनाऊंगा आज 19 उट की प्रेणा दाया कहानी एक गाउ में एक व्यक्ति के पास 19 उट थे एक दिन उस व्यक्ति की मृत्य हो गई मृत्य के पस्चात उसकी वसियत पड़ी गई जिसमें लिखा था कि मेरे 19 उट में से आधे उट मेरे बेटे को दिये जाए एक चोथाई मेरी बेटे को दिये जाए और पांचमा हिस्सा मेरे नौकर को दिया जाए सब लोग चक्कर में पड़ गए ये बटवारा कैसे हो सकता है 19 उट का आधा अर्था एक उट को काटना पड़ेगा फिर तो उट ही मर जाएगा चलो एक को काट भी दिया तो बचे 18 उनका एक चोथाई साड़े चार साड़े चार होगा तो फिर कैसे करे सब बड़ी उलजन में थे फिर पड़ोस के गाउं से एक बुद्धिमान व्यक्ति को बुलाया गया वो बुद्धिमान व्यक्ति अपने उट पर चड़ कर आ गया और समस्या सुनने लगा थोड़ा दिमाक लगाया फिर बोला इन 19 उट में मेरा भी एक उट मिला कर बांट दो सबने सोचा कि एक तो ये मरने वाला पागल था जो ऐसी वस्यत करके चला गया और अब ये दूसरा पागल आ गया जो बुलता है कि उनमें मेरा भी उट मिला कर बांट दो फिर भी सबने सोचा कि चलो बात मान लेने में क्या हर्ज है तो उननीस उट में एक मिला कर बीस हुए बीस का आदा दस बैटे को दे दिये बीस का चौथा हिस्सा पांच बैटे को दे दिये और बीस का पांचमा हिस्सा चार नोकर को दे दिये अब सब का मिलान किया तो दस पांच और चार टोटल उननीस उट हुए बज गया एक उट जो बुद्धिमान व्यक्तिका था वो उसे लेकर अपने गाउं लोड गया फ्रेंच इस तरह एक उट मिलाने से बाकी 19 उटों का बटवारा सुखसान्ती संतोस्व आनन से हो गया फ्रेंच हमारे जीवन में भी ऐसी 19 उट होते हैं जिसे हम कहते हैं पांच ग्यानेंद्री, पांच करमेंद्री, पांच प्राण और चार अंतसकर इन्ही 19 उटों के बीच हमारा जीवन उलजा रहता है फ्रेंच ये कहाने आपको कैसी लगी आप कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर अच्छी लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा प्याणा